Hello friends, welcome to wifistudy.com, one stop destination for all competitive exams. Friends, इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं current affairs 2017 January third week Hindi के अंदर। सो फ्रेंड्स, जनवरी के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट हुआ दुनिया में, इंडिया में, ट्रेड एंड इकोनॉमी से लेके अपॉइंटमेंट से लेके, वो सभी हम इस सेक्शन के अंदर कवर अप करेंगे और देखेंगे सबको एक एक करके। सो फ्रेंड्स, ये पेज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप वोकैब में ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाते हैं तो आप हमारे पेन ड्राइव कोर्स ले सकते हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और बहुत लोगों को मिल चुका है ऑलरेडी। इस पेन ड्राइव कोर्स में आपको मिलेंगे 60 वीडियो 3000 वोकैब्स के, जिसके अंदर बहुत शॉर्ट ट्रिक मिलेगी आपको याद करने के लिए। और आप इसको मिलेगा इसको meaning in Hindi, synonyms, example, images, आप इसे ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हैं वोकैब 24 ऐप के थ्रू। वहाँ आपको 497 रुपीज़ में मिलेगा और पेन ड्राइव के थ्रू अगर आप लेंगे तो आपको 999 में मिलेगा। और अगर कोई भी आपको इंक्वायरी करनी है या फिर व्हाट्सअप करना है तो आप इस नंबर को यूज़ कर सकते हैं और ये ऑर्डर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वोकैब में और भी प्रॉब्लम है तो आप वोकैब 24 ऐप हमारी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ आपको द हिंदू एडिटोरियल में से 10 नए वर्ड सीखने को मिलते हैं डेली। उसके अलावा ट्रांसलेटर, डिक्शनरी और भी बहुत कुछ मिलता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है फ्रेंड तो आप हमें सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको और हेल्प कर पाएँ आपके पेपर को क्लियर कराने में। सो फ्रेंड, सबसे पहले अपन स्टार्ट करेंगे international सेक्शन से, उसके बाद चलेंगे national की तरफ, फिर देखेंगे ट्रेड एंड banking, उसके बाद सभी कुछ जो जो आपके लिए पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं पहला question, what is the India's rank in inclusive development index 2017। तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स 2017 की जो रिपोर्ट आई है इसके अंदर इंडिया की रैंक क्या है, तो पहले देखते हैं news, उसके बाद देखेंगे इसका answer. India is ranked 60 among 79 developing economies below neighbouring China and Pakistan in the inclusive development index. तो फ्रेंड्स, इंडिया की जो रैंकिंग है वो साठ, सिक्सटी रैंकिंग आई है 79 डेवलपिंग इकोनॉमीज के अंदर, जिसके अंदर बुरी बात यह है कि इंडिया चाइना और पाकिस्तान से भी नीचे है। तो सबसे पहले इस पेज में आपके लिए जानना ज़रूरी है वो ये है कि ये इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स किन पैरामीटर के ऊपर इसको सेलेक्ट करा गया है और उसको बनाया जाता है। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स ये कौन रिलीज करता है, ये W E F World Economic Forum ने ये रिपोर्ट जारी करी है। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है। उसके बाद इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स के अंदर अगर और टफ क्वेश्चन पूछते हैं तो ये पूछेंगे कि इसमें कितने पैरामीटर्स होते हैं, तो 12 की परफॉर्मिंग इंडेक्स होते हैं इसके अंदर, इंडिकेटर्स हैं अंडर 3 पिलर्स, 3 पिलर के अंदर, जैसे कि पहला growth and development, second inclusion, third intergenerational equity and the sustainability. इन तीनों ही पैरामीटर को देख के ये रैंकिंग डिसाइड करी जाती है। ओके, और इसके इस रिपोर्ट के अंदर इंडिया चाइना और पाकिस्तान से भी पीछे है। इंडिया की रैंकिंग है वो है 60 है। ओके, और डेवलपिंग इकोनॉमीज की बात करें तो लिथुआनिया कंट्री है यूरोप के अंदर, उसने फर्स्ट रैंक हासिल करी है डेवलपिंग इकोनॉमीज में। डेवलप की बात नहीं कर रहे हैं, डेवलप के अंदर।
नॉर्वे कंट्री है जो कि नंबर वन पे है और लुथेनिया है जो कि डेवलपिंग इकोनॉमिक्स के अंदर वन, नंबर वन पे है और इसकी जो कैपिटल है वह है विलनस लुथेनिया की। ओके, और चाइना की रैंक है पंद्रह, नेपाल की ट्वेंटी सेवन, ये सब आपको याद नहीं करना है, लेकिन इंडिया की रैंक आपको ध्यान रखनी है जो कि है सिक्सटी। देखते हैं अगला question, what is India's rank in global passport index 2017। ये देखिए ग्लोबल पासपोर्ट इंडेक्स, ये आपको याद करना जरूरी है रैंकिंग इसकी भी, क्योंकि पासपोर्ट इंडेक्स बताता है कि आपकी पासपोर्ट पावर कितनी है, कौन से देश के पासपोर्ट जो है उसकी कितनी पावर है, कि कहीं कोई से भी देश में वो जाके इजीली विदाउट ए वीज़ा भी जा सकते हैं या फिर वीज़ा ऑन अराइवल उनको इजीली वहाँ पे मिल जाता है। तो इंडिया इसकी जो इंडिया की जो रैंक है वो सेवेंटी एट, यानी कि पावरफुल इतना पासपोर्ट नहीं है और इंडिया को हर जगह वीज़ा के लिए पहले ही अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस रैंकिंग के अकॉर्डिंग, इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया की जो रैंकिंग है वो है 78, तो आपका आंसर है ए। और जर्मनी ने इसने इसके अंदर टॉप किया है, तो आपको ये ध्यान रखना है, जर्मनी ने टॉप किया है वीज़ा फ्री स्कोर ऑफ 157। एशिया में सिंगापुर ने टॉप स्कोर हासिल किया है। और यहाँ पे चाइना इंडिया से आगे है, उसकी रैंकिंग है फिफ्टी एट्थ, और पाकिस्तान इंडिया से काफ़ी पीछे है जिसकी रैंकिंग है नाइन्टी फोर्थ। और अफगानिस्तान की सबसे लीस्ट पावरफुल पासपोर्ट है जिनको वीज़ा फ्री स्कोर जिनका है सिर्फ 23 है। तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि इंडिया की जो ग्लोबल पासपोर्ट इंडेक्स जो रैंकिंग है वो 78 है और जर्मनी ने इसने टॉप किया है। देखते हैं अगला question, which year has been declared the world warmest year, यानी कि यानी कि कौन सा साल है जो कि दुनिया का सबसे वार्म ईयर जिसको घोषित किया गया है। देखते हैं news, 2016 has been declared the world warmest year since reliable record keeping began in 1880 according to a US scientist. तो 1880 से अब तक का सबसे गर्म साल जो रहा है वो रहा है 2016। 2016 डिक्लेयर रहा है अर्थ का हॉटेस्ट ईयर। तो आपका आंसर है 2016, डी आपका आंसर है, जिसके अंदर और ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर 2016 के अंदर जो था वो था 0.99 degree warmer than the mid twenty century. तो यानी कि 0.99 डिग्री यानी कि नियर बाय 1 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा वार्म रहा है मिड ट्वेंटी सेंचुरी के हिसाब से। और अगर अपन एवरेज टेम्परेचर देखें, एवरेज टेम्परेचर अगर अपन ग्लोब का देखें, अपने अर्थ का देखें, तो वो 16 डिग्री सेल्सियस है अर्थ का जो अपना एवरेज टेम्परेचर है। देखते हैं अगला question, which country has download the most number of apps from the Google Play Store in 2016, यानी कि गूगल प्ले से सबसे ज़्यादा ऐप डाउनलोड करने वाला कौन सा देश है 2016 के अंदर। तो देखते हैं news, mobile users in India downloaded the most number of apps from Google Play Store in 2016। तो गूगल प्ले स्टोर से सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन डाउनलोड करी है इंडिया वालों ने। ओके, और नियर बाय 6 बिलियन ऐप से भी ज़्यादा डाउनलोड करी है इंडिया वालों ने। सेकंड पे यूएस है और थर्ड पे ब्राज़ील है जिन्होंने 5 बिलियन डाउनलोड्स किए हैं। तो आपका जो आंसर है वो है इंडिया, बी आपका आंसर है। The United Arab Emirates Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation has announced to donate medical equipment worth rupees US two million dollars to. तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यूएई के जो खलीफा बिन जायद अल नाहयान फाउंडेशन है उन्होंने डोनेट कराए 2 मिलियन यूएस डॉलर्स। ओके, तो ये कौन से मेडिकल कॉलेज को या फिर यूनिवर्सिटी को दिए गए हैं? तो देखते हैं news, the UAE Khalifa bin Zayed Nahyan Foundation has announced that they will donate the They they will donate the Eklta Eklta Synergy digital accelerator worth rupees two million US dollar to the A M U that is Aligarh Muslim University Jawaharlal Nehru Medical College. तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को उन्होंने डोनेट करने का फैसला लिया है। ये अपने जो मोहम्मद बिन थे, ये अपने रिपब्लिक डे पे आए थे, तो 68 रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में चीफ गेस्ट थे। ओके, तो आपको और यूएई के प्रेसिडेंट भी हैं और इन्होंने 2017 को डिक्लेयर किया as a year of giving, focusing on public private partnership in the field of humanitarian initiatives. तो आपका जो आंसर है वो है A, Aligarh Muslim University. Aligarh Muslim University को इन्होंने डोनेट किया है। तो देखते हैं अगला question, which country has recently withdraw visa free facilities for Indians. तो रिसेंटली कौन से कंट्री ने वीजा फ्री फैसिलिटीज इंडियन से विड्रॉ कर ली है, हटा दी है? तो देखते हैं news. In a setback to Indian travelers, Hong Kong, a special administration region of China, has withdrawn the visa-free facility for Indians who have who will have to complete a pre-arrival registration. तो अब इंडिया को वीज़ा वीज़ा फ्री वहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं अवेलेबल होगी हांगकांग के अंदर और अब वहाँ को प्री अराइवल रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो आपका जो आंसर है वो है हांगकांग, सी आपका आंसर है। अब देखते हैं national news. Which city has recently hosted international television dance festival. तो international television dance festival hosted host करने वाली कौन सी सिटी है? तो Prasar Bharati host international television dance festival in Hyderabad. तो प्रसार भारती ने होस्ट किया है और कहाँ पे हुआ है ये? हैदराबाद में। तो आपका आंसर है C. Which state has launch mobile application Pinakin for tourist. तो पिनाकिन नाम की जो ये टूरिस्ट ये जो एप्लीकेशन है ये कौन टूरिस्ट के लिए, ये कौन से स्टेट ने लॉन्च करी है? तो देखते हैं news. Tamil Nadu tourism minister Vellamandi N Natarajan launch the mobile application name Pinakin in Tamil and English. तो तमिलनाडु वो स्टेट है जिसने ये एप्लीकेशन लॉन्च करी है। तो आपका आंसर है B. Which ministry has launch mission 41K। तो मिशन 41K लॉन्च करने वाली कौन सी मिनिस्ट्री है? तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये जानना जरूरी है कि 41K है क्या। 41K ये है कि 41,000 करोड़ रेलवे डिपार्टमेंट क्या चाहता है, बचाना चाहता है अपने सोलर एनर्जी से या फिर एनर्जी जो कॉस्ट है रेलवेज की उनको कम करना चाहता है, बचाना चाहता है अपना नेक्स्ट डेकेड के अंदर। ओके, तो ये मिशन है सुरेश प्रभु का जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के हेड है, has come up with a mission 41K to save rupees 41,000 crore in the next decade in the railway energy cost. Okay, तो एनर्जी कॉस्ट के अंदर रिडक्शन करना चाहता है अगले नेक्स्ट डेकेड के अंदर और 41,000 करोड़ बचाना चाहता है कौन? मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज। तो आपका आंसर है A, ministry of railways. Which city is hosted India's international garment fair 2017? तो इंडिया international गारमेंट फेयर 2017 कौन सी सिटी होस्ट कर रही है? तो देखते हैं news. The Union Textile Minister Smriti Irani Zubin Irani has inaugurated the 58 IIGF and unveiled the fair guide as well as in New Delhi, which was held from Jan 18 to 20. तो न्यू दिल्ली के अंदर ये हुआ है फेयर और इसका नाम है इंडिया international गारमेंट फेयर 2017। तो आपका आंसर है A, New Delhi.
Which web portal has been launched by the HRD Minister Prakash Javadekar for the Sarva Shiksha Abhiyan? तो प्रकाश जावड़ेकर जो कि पहले एनवायरमेंटल मिनिस्टर थे, अभी ये एचआरडी मिनिस्ट्री संभाल रहे हैं, तो इन्होंने सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान के लिए कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो देखते हैं news. The union HRD minister Shri Prakash Javadekar launched है dedicated web portal Shagun for the Sarva Shiksha Abhiyan at New Delhi. तो शगुन नाम का है वेब पोर्टल है जो कि इन्होंने लॉन्च किया है और ये कैप्चर करेगा, शोकेस करेगा इनोवेशन और प्रोग्रेस जो एलिमेंट्री एजुकेशन सेक्टर में हुई है, ताकि कंटिन्यूस क्या हो सके, मॉनिटरिंग हो सके सर्व शिक्षा अभियान की। देखते हैं अगला question, which state has launched Anandam scheme? तो आनंदम स्कीम लॉन्च कौन से स्टेट ने करी है? ये मध्य प्रदेश स्टेट है जिसने ये लॉन्च करी है to help the needy person, ताकि जो इकोनॉमिकली साउंड पर्सन है वो डोनेट कर सकें अपने आइटम्स या जो घर में ज़रूरी चीज़ें हैं जो, जो पुअर लोगों को, ताकि उनकी ज़रूरत ज़रूरतें पूरी हो सके। तो ये मध्य प्रदेश ने लॉन्च किया है, ये आपका आंसर है। Which committee has suggested creating up to 20% supernumerary seats for the girls in the IIT? तो 20% सीट्स रिजर्व करने के लिए आईआईटी के अंदर गर्ल्स के लिए कौन सी कमेटी ने सजेशन दिया है? तो देखते हैं news. The panel under the chairman chairmanship of the professor Timothy Gonsalves has recommended reservation for girls student in IIT to address the issue of slum in the number of female students entering the prestigious institute. Okay, तो 20% सीट्स के गर्ल्स के लिए रिजर्वेशन के लिए कहा है, कौन सी कमेटी है? टिमोथी गोंजाल्वेस कमेटी ने। तो आपका आंसर है वो है A. India's first cashless island Karang is in which state? तो इंडिया के अंदर पहला कैशलेस एक आइलैंड है जिसको अभी अभी रिकॉग्नाइज करा गया है करांग नाम से। ये कौन से स्टेट के अंदर? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपके मणिपुर के अंदर। Manipur Karang is India's first cashless island. तो डी आपका आंसर है। लोकटक लेक जो है मणिपुर के अंदर उसी का एक पार्ट है। The Karang island is located in the middle of the Loktak, the largest fresh water lake in the north east India. तो लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है और यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, ओके, और यहाँ पे इसके अंदर ये आइलैंड है। Sitalpati which has been recognized as intangible culture heritage by the UNESCO is related to. तो सीतलपति जो एक, जिसको यूनेस्को ने इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज का के तौर पे रिकॉग्नाइज किया है, ये कौन से कहाँ से रिलेट करता है, कौन सी जगह से रिलेट करता है? तो ये रिलेट करता है आपके कूच बिहार डिस्ट्रिक्ट से, वेस्ट बंगाल से। ओके, तो आपका आंसर है बी। ये मैट है एक तरीके के जो कि बैठने के लिए या फिर डोर पे लगाने के लिए या फिर विंडो पे लगाने के लिए काम आता है समर के अंदर, ताकि टेम्परेचर रहे वो मॉडरेट टेम्परेचर रहे। और ये दो मैट्स है are made up of the weaved green cane slips of the murta plants, ये मुर्ता प्लांट से बनते हैं। ओके, तो ये आप भी आपको ध्यान रखना है। अगर टफेस्ट क्वेश्चन इसमें से फ्रेम होता है तो यही बन सकता है कि जो शीतलपति है ये किन प्लांट से बनता है, तो ये मुर्ता प्लांट्स हैं जिनसे ये बनता है और ये वेस्ट बंगाल के हैं। Which state has recently allowed sale of the kerosene in the open market? तो सेल कैरोसिन को ओपन मार्केट में सेल करने के लिए कौन से स्टेट ने परमिशन दी है? तो कर्नाटका वो स्टेट है जिसने ये अलाउ कर दिया है। तो आपका आंसर है वो है C, Karnataka allows sale of the kerosene in the open market. Which is the most dynamic city in the world? तो सबसे ज़्यादा डायनामिक सिटी कौन सी है दुनिया के अंदर? जो कि Bengaluru, Bengaluru has emerged the world Dynamic city in the Jones Lang LaSalle fourth annual City Momentum Index of the cities around the world, followed by the Ho Chi Minh City of Vietnam and the Silicon Valley in the US. तो इंडिया ने सिलिकॉन वैली को भी पीछे कर दिया है डायनामिक, डायनामिक सिटी के अंदर। अ, बेंगलुरु की जो इंडिया की जो बेंगलुरु सिटी है उसने डायनामिक, डायनामिज्म में वैली, सिलिकॉन वैली को भी पीछे कर दिया है। तो आपका जो आंसर है वो है बेंगलुरु। तो नंबर 1 पे है दुनिया की मोस्ट डायनामिक सिटी दुनिया में इस वक्त है Bengaluru. Which city is hosting Raisina Dialogue 2016? तो रायसीना डायलॉग क्या है, रायसीना हिल्स कहाँ पर है? सबसे पहले आपको इसी से आप इसका आंसर निकाल सकते हो कि रायसीना हिल्स है कहाँ पे, राष्ट्रपति भवन के पास में है। ओके, तो ये कहाँ पर है, दिल्ली के अंदर है। तो न्यू दिल्ली, तो आपका आंसर है none of these. Okay, New Delhi इसका आंसर है जहाँ पे ये सेकंड रायसीना डायलॉग हुआ है। Dantam Gramin Mela is related to which state? तो दांतम ग्रामीण मेला है वो कौन से स्टेट से रिलेटेड है? तो देखते हैं news. President Pranab Mukherjee is on a tour in the West Bengal as and as a arrived as a guest of honour in the Dantam Gramin Mela and inaugurated the auspicious fair of localities. तो ये कहाँ का, ये वेस्ट बंगाल का फेयर है। ओके, एक वहाँ का मेला है। तो आपका जो आंसर है वो है ए, जहाँ पे प्रणब मुखर्जी, प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी ने उसका इनॉग्रेशन किया है। Government inks MOU to set up 1000 Jan Aushadhi Kendra. तो गवर्नमेंट ने एमओयू किया है 1000 जन औषधि केंद्र सेटअप करने के लिए। ओके, और एक इनके साथ में क्या है, national युवा कॉर्पोरेटिव सोसाइटी के साथ में किया है और 1000 जन औषधि केंद्र across the country and target to open such medical stores in every block and gram panchayat to provide equality quality medicals at an affordable price. तो क्वालिटी मेडिकल्स मिले आपको, मेडिसिन मिले, मेडिकल फैसिलिटीज़ मिले या फिर मेडिसिन मिले अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर, इसीलिए 1000 जन औषधि केंद्र के लिए एमओयू किया गया है national युवा कोऑपरेटिव सोसाइटी के साथ में। और इनका जो टारगेट है वो 3000 ये ऐसे केंद्र ओपन करने का है by the end of this fiscal year. तो अगला क्वेश्चन है, Indian Railways has circulated a draft cabinet note for setting up a dedicated dash billion dollar development fund. यानी कि इंडियन रेलवेज ने एक नोट सर्कुलेट किया है to setting for setting up a dedicated dash billion dollar development fund. तो कितना बिलियन डॉलर डेवलपमेंट फंड का सेटअप करने के लिए एक नोट जारी किया है। तो देखते हैं news. Indian Railways has circulated a draft cabinet note for setting up a dedicated 5 billion dollar Railway of India development fund. तो 5 बिलियन डॉलर्स हैं। तो आपका जो आंसर है वो है B. And it, this fund will be anchored by the World Bank. Which state has launched MOSS app for the dengue detection? तो मॉस ऐप नाम की जो एप्लीकेशन है वो कौन से स्टेट ने लॉन्च करी है for the dengue detection, detention, तो डिटेक्ट करने के लिए डेंगू को। देखते हैं news. A Kochi based NGO in the Kerala, the Centre for the Advertisement of the Advancement of the Global Health has developed a mobile application that can be used for health workers to conduct local survey, document environmental issues and also to upload real-time images and data into the servers for tracking mosquito-borne diseases. Okay, तो ये कोची के अंदर एक एनजीओ है, केरला बेस्ड एनजीओ है, उसने Advancement of the global health, ताकि global centre for the advancement of the global health ने डेवलप किया है मोबाइल एप्लीकेशन जिसमें सारे के सारे चीज़ें जो सर्वे है, जो डॉक्यूमेंट है, इन्वायरमेंटल इश्यूज है, सब आप डाल के पता कर सकते हो, ट्रैक कर सकते हो मॉस्किटो बॉर्न डिजीज़ को, जिसका नाम है मॉस ऐप। तो आपका आंसर है केरला, सी आपका आंसर जहाँ पे स्टार्ट करा गया है। Which state has the highest rating in the reading and the mathematics? तो हाईएस्ट रेटिंग कौन से स्टेट की है रीडिंग और मैथमेटिक्स में, जिसके अंदर केरला को पीछे करके हिमाचल प्रदेश बना है 2016 का सबसे हाईएस्ट रीडिंग एंड रीडिंग और मैथमेटिक्स में। तो आपका जो आंसर है वो है B, Himachal Pradesh has highest rating in the reading and mathematics in 2016। Which state has set a new world record by over 3.5 lakh people singing the national anthem? तो कौन से स्टेट ने न, न, जो एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है बाय सिंगिंग साढ़े by singing the national anthem. साढ़े तीन लाख लोगों ने एक साथ वहाँ पे national एंथम गाया है और उस स्टेट ने एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो देखते हैं news. Over 3.5 lakh people sing national anthem in Gujarat to set a new world record. तो साढ़े तीन लाख लोगों ने एक साथ गाना गाया, कहाँ पे national एंथम में गा, गाया, कहाँ पे, अपने गुजरात के अंदर। और इससे जो प्रीवियस पहले जो रिकॉर्ड था वो बांग्लादेश का था, जहाँ पर ढाई लाख लोगों ने national एंथम एक साथ गाया था 2014 के अंदर। और अब नया रिकॉर्ड है इंडिया के नाम, गुजरात के नाम। In which state people have recently formed a chain for more than 11 kilometre against addictions? तो कौन से स्टेट ने रिसेंटली एक चेन बनाई है लोगों की एक ग्यारह हज़ार किलोमीटर की अगेंस्ट एडिक्शंस? तो बिहार वो स्टेट है जिसने thousands form human chain for de addiction, जैसे कि बिहार के अंदर अल्कोहल को बैन कर दिया गया था कुछ टाइम पहले, तो उसी को लेके इन चीज़ों को वहाँ पे स्टार्ट किया गया और एक चेन बनाई गई जहाँ पे ग्यारह हज़ार किलोमीटर से भी अगेंस्ट बड़ी, किसके अगेंस्ट, एडिक्शन के अगेंस्ट। तो आपका जो आंसर है वो है बिहार। अब देखते हैं ट्रेड एंड banking से related important question. SEBI cuts brokers turnover fee by 25%। तो to bring down the overall cost of the transaction in the stock market, market regulator SEBI reduced its turnover fee by 25% to rupees 15 per rupees 1 crore worth of turnover from rupees 20 earlier. Okay, तो 20 रुपये से 15 रुपये सेबी ने अपनी फीस कर दी है, जो कि पे करनी पड़ती है इनिशियली आपको वहाँ पे ट्रेडिंग करने के लिए। What is the expected date of the implementation of GST? तो ये एक्सपेक्टेड डेट कितनी है जब से जीएसटी इंप्लीमेंट किया जाएगा? तो ये है आपकी फर्स्ट जुलाई। फर्स्ट जुलाई 2017 से एक एक्सपेक्टेड डेट है कि जीएसटी का इंप्लीमेंटेशन हो जाएगा। Central and SBI card launch premium co branded card. तो सेंट्रल और एसबीआई कार्ड ने लॉन्च किया है future group fashion Future Group Fashion and Lifestyle Department Store, Central and SBI Card announced the launch of a co-branded credit card to offer benefits to customers in the premium lifestyle and the fashion space. Okay, तो फ्यूचर ग्रुप ने और लाइफस्टाइल ने दोनों ने साथ में एसबीआई के साथ में कोलैबोरेशन किया है ताकि जो इनके जो लोग हैं, जो कस्टमर्स हैं, उनको बेनिफिट मिल सके शॉपिंग के अंदर।
Which bank has launched country's first customi-, customable saving account? तो कस्टमेबल सेविंग अकाउंट लॉन्च करने वाला देश का पहला बैंक कौन सा है? तो Yes Bank launches customable saving account, यानी कि जिन लोगों को कोई सुविधा नहीं चाहिए है वो उनको हटा सकते हैं, उनकी फ़ी भी हटा सकते हैं। जैसे कि कस्टमर खुद चूज़ कर सकते हैं अपना डेबिट कार्ड लेना है, उनको मिनिमम बैलेंस कितना रखना है, एटीएम चाहिए या डिजिटल banking चाहिए, ब्रांच बैंक, banking या फैमिली ग्रुपिंग, तो जो भी उनको फैसिलिटी चाहिए वो सिर्फ उनका ही पे करेंगे और अपना कस्टम करके अपना सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। तो आपका जो आंसर है वो है येस बैंक। येस बैंक ने ये फैसिलिटी ओपन करी है। World Bank and India signed है financing agreement for IDA credit of dash million for the Nagaland health project. तो नागालैंड हेल्थ प्रोजेक्ट के लिए इंडिया ने और वर्ल्ड बैंक ने साइन किया है, आईडीए का क्रेडिट लिया है, वो कितने का लिया है? तो multilateral lending agency World Bank and India signed है financing agreement of IDA credit of USD 48 million for the Nagaland health project. तो 48 मिलियन इंडिया ने लिए हैं। ओके, तो ये आपका जो आंसर है वो है ए, 48 million USD. To increase the utilization of communities, to increase or to provide a service and increase their utilization in the health by communities in targeted location in Nagaland. According to IMF, what is India's expected growth rate for the current fiscal year? तो IMF के अकॉर्डिंग इंडिया के करंट फिस्कल ईयर के अंदर कितनी ग्रोथ रेट होगी? तो इंडिया उन्होंने 7.6 से कट करके 6.6 फोरकास्ट करी है। तो आपका जो आंसर है वो है डी, 6.6। और ग्लोबल जो ग्रोथ उन्होंने एस्टिमेट करी है 2016 की वो 3.1 करी है percent in line with October 2016 forecast. According to the UN report, what is India's expected growth rate for the current fiscal year? तो करंट फिस्कल ईयर के अंदर यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट क्या बोलती है इंडिया की ग्रोथ रेट के बारे में? तो इन्होंने प्रेडिक्ट किया है 7.7 2017 के अंदर और 7.6 2018 के अंदर। तो आपका जो आंसर है वो है 7.7। करंट के लिए उन्होंने किया है 7.7। The Reserve Bank of India has imposed rupees dash penalty on Bombay Mercantile Cooperative Bank Limited Mumbai for violation of the KYC directives. तो नो योर कस्टमर्स जो डायरेक्टिव्स है उनके को पालन नहीं करने के लिए बॉम्बे, अ, जो मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक है उस पर फाइन लगाया है आरबीआई ने। तो वो कितने का लगाया है? वो लगाया है 75 लाख रुपीस का। तो आपका आंसर है सी, 75 लाख रुपीस। The World Bank can sanction rupees 1376 crore for the complete upgradation and the development and the improvement of the power system network in. तो 1300 करोड़ रुपए वर्ल्ड बैंक ने सैंक्शन करे हैं कंप्लीट वहाँ पे अपग्रेडेशन के लिए, इंप्रूवमेंट के लिए पावर सिस्टम के, के अंदर। तो ये कौन से स्टेट में करा है? तो ये करा है त्रिपुरा के अंदर। त्रिपुरा पावर अपग्रेडेशन के लिए 1300 करोड़ रुपए वर्ल्ड बैंक ने सैंक्शन किए हैं। तो आपका आंसर है ए। Which bank has tied up with the India's Post Payment Bank to provide technology platform for pilot launch of IPPB? तो पंजाब national बैंक वो बैंक है और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने दोनों ने एमओयू साइन किया है। Okay, where PNB will provide technology platform for pilot launch of IPPB on receipt of regulatory note from the RBI. Okay, तो आपका जो आंसर है वो है PNB.
Punjab National Bank. Where is the headquarter of the Asia Infrastructure Investment Bank A double I B? तो ए डबल आई बी का जिसके, जिसके अंदर जो सबसे ज़्यादा शेयर्स है वो चाइना के हैं, उसके बाद इसमें इंडिया के हैं। ओके, 25.6% शेयर जो वोटिंग शेयर है वो किसके पास है? चाइना के अंदर है, इस बैंक के अंदर। और इंडिया के पास कितने हैं? 7.5। ओके, उसके बाद में है रशिया के पास में, देन जर्मनी के पास में। तो 30 मोर कंट्री हैं जो कि इंटरेस्टेड हैं और ए डबल आई बी को ज्वाइन करना चाहते हैं, जिसका पूरा नाम है Asia infrastructure investment bank. Okay, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बीजिंग के अंदर। तो आपका डी आंसर है। Which bank has tied up with the Quality Limited for providing rupees 4,000 crore loan to the farmers? तो क्वालिटी लिमिटेड ने किसके साथ, कौन से बैंक के साथ में टाई अप किया है 4,000 करोड़ रुपए का लोन प्रोवाइड करने के लिए फार्मर्स को? तो देखते हैं news. Dairy firm Kwality Limited said it has signed an agreement with the Bank of Baroda for providing rupees 4,000 crore loan to the farmers farmers 1 lakh rupees farmer from whom the company produces milk. तो फार्मर कितना 4000 करोड़ लोन ये 1 लाख फार्मर्स को देने के लिए इन्होंने एमओयू साइन किया है जो कंपनी के मिल्क को प्रोड्यूस करते हैं। तो जो आपका आंसर है वो है बैंक ऑफ बड़ौदा। देखते हैं next question, who has been appointed as ambassador of the Mumbai Marathon? तो मुंबई मैराथन की जो एम्बेसडर किनको अपॉइंट किया गया है? देखते हैं news. Olympic and the world 800 metre champion that is David Rudisha from Kenya was named the international event ambassador for the 14 charter accountant Standard Chartered Mumbai Marathon 2017। तो मुंबई मैराथन 2017 के डेविड रुदीशा है जिनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो आपका जो आंसर है वो है B, David Rudisha. Which bank can not accept deposit under the Pradhan Mantri Garib Kalyan deposit scheme? तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण डिपॉजिट स्कीम के अंदर कौन सा बैंक है जो कि डिपॉजिट एक्सेप्ट एंड एक्सेप्ट नहीं कर सकता? तो देखते हैं news. The government has announced the cooperative banks will not be authorised to accept deposit under the Pradhan Mantri Garib Kalyan deposit scheme. Okay, ये कौन सी स्कीम है प्रधानमंत्री जिसके अंदर जो इनकम है, अनडिस्क्लोज इनकम है, वो इस स्कीम के अंदर डिक्लेयर कर सकते हैं और 25% टोटल अमाउंट एक इंटरेस्ट फ्री फिक्स डिपॉजिट में उनको रखना पड़ेगा और वो भी 4 साल के लिए। तो जो आपका आंसर है वो है कोऑपरेटिव बैंक्स। देखते हैं next question, which company has become world wide Olympic partner through 2028? तो 2028 के अंदर ओलंपिक जो होने वाले हैं उनकी कौन सी कंपनी है जो कि वर्ल्ड वाइड ओलंपिक पार्टनर बन गई है? देखते हैं news. Chinese online giant that is Alibaba has become the world wide Olympic partner through 2028 after signing the first long term partnership with IOC. तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के साथ में इन्होंने टाइप किया है और 2028 से ये Olympic world wide Olympic partner बन जाएंगे। ओके, तो जो आपका आंसर है वो है अलीबाबा, जो कि चाइनीज ऑनलाइन कंपनी है। Alibaba will become the official cloud service and e-commerce platform service partner as well as the founding partner of the Olympic Channel. Alibaba founder and the executive chairperson, that is Jack Ma, announced a press conference here on the sidelines of WEF annual meeting 2017. तो इनके जो फाउंडर है जैक मा, उन्होंने ये अनाउंस किया है कि 2028 से ओलंपिक पार्टनर ये बन जाएंगे।
Which bank will install an ATM at INS Vikramaditya? तो विक्रमादित्य पे कौन सा बैंक है जो कि अपना एटीएम इंस्टॉल कर रहा है? तो देखते हैं news. INS Vikramaditya will soon have an ATM on board. और ये कौन कर रहा है? एसबीआई बैंक है जो कि इस फैसिलिटी को प्रोवाइड कर रहा है। तो आपका जो आंसर है वो है सी, एसबीआई। इससे पहले आईएनएस विराट के ऊपर भी इक्विप किया गया था एक टेलीफोन, ओके, लेकिन वो एक जो एटीएम था वो बहुत उसकी लिमिटेड एक्सेस थी। लेकिन अभी जो विक्रमादित्य जो के ऊपर जो ये एटीएम इंस्टॉल किया जा रहा है ये ऑपरेट करेगा वाया सैटेलाइट कम्युनिकेशन लिंक और इसके ऊपर काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ है। तो देखते हैं अगला question, which bank has launched F I at school programme to propagate financial literacy among school children? तो कौन सा बैंक ने लॉन्च किया है F I at school programme to promo to propagate financial literacy among school children? तो देखते हैं news. Kerala Gramin Bank is launching F I school at school programme to promulgate financial literacy among school children. तो केरला ग्रामीण बैंक है वो। तो आपका जो आंसर है वो है बी। और एफ आई का मतलब क्या है? Financial literacy at school. देखते हैं next question, which country is helping India in getting train on Nagpur Secunderabad fast? तो नागपुर सिकंदराबाद जो ट्रेन है उसको तेज चलाने के लिए कौन सा कंट्री है जो कि भारत की हेल्प कर रहा है? ये है रशियन रेलवेज। फिर undertake a feasibility study aimed at upgrading train speed on on five seventy seven five seventy five kilometre long Nagpur Secunderabad route as part of a government to government agreement between the two countries. तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट जो हुआ है दो देशों के बीच में, इंडिया और रशिया के बीच में, रेलवेज के बीच में, तो उस एग्रीमेंट के तहत रेल जो रशियन रेलवेज है वो भारत को हेल्प करेगी इस रूट को फास्टर चलाने में। तो आपका जो आंसर है वो है रशिया। और अभी भारत की जो सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है वो है 160 किलोमीटर चलने वाली गतिमान एक्सप्रेस, जो कि दिल्ली और आगरा के रूट के ऊपर चलती है, Gatimaan express. Which is the most innovative company of 2016? तो 2016 की सबसे इनोवेटिव कंपनी का खिताब किनको मिला है? यह मिला है एप्पल को। तो आपका आंसर है C, Apple name most innovative company of 2016। BSE IPO is open now. तो बीएसई का आईपीओ अब ओपन हो गया है और उन्होंने रेस किया है नियर बाय 1200 करोड़ रुपए। और इंडिया का ये पहला कंट्री का एक्सचेंज, एक स्टॉक एक्सचेंज है जो कि शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट हुआ है। और BSE is the world largest exchange by number of listed companies. It is India's and the world tenth largest exchange by the market capitalisation. तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के तौर पर इंडिया का लार्जेस्ट और दुनिया का दस सबसे बड़ा एक्सचेंज, स्टॉक एक्सचेंज है ये। Which is what is the name of the recently launched PNB contactless credit card? तो रिसेंटली जो पीएनबी ने कॉन्टैक्टलेस क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है उसका नाम क्या है? तो उसका जो नाम है वो है PNB wave and pay. PNB wave and pay उस कॉन्टैक्टलेस क्रेडिट कार्ड का नाम है। तो आपका जो आंसर है वो है PNB wave and pay.
डी आपका आंसर है। तो अब देखते हैं appointments. Who is the head of the IRDAI committee to review life insurance product regulation? तो IRDAI कमेटी को के हेड कौन है जिनको जो रिव्यू कर रहे हैं लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट रेगुलेशंस को? देखते हैं news. The insurance regulatory and development authority of India IRDAI has constituted a committee to review life insurance product regulations. तो Amitabh Chaudhry CEO HDFC Standard Life Insurance Company has been appointed as a chairperson of the 8 member panel. तो अमिताभ चौधरी को इनके कमेटी का हेड बनाया गया है। तो आपका जो आंसर है वो है A, Amitabh Chaudhary. Who has been elected as a president of the European Parliament? तो यूरोपियन पार्लियामेंट के प्रेसिडेंट किनको सेलेक्ट करे गए हैं? ये है एंटोनियो तंजानी, एक former Italian air force officer हैं, उनको सेलेक्ट करा गया है। तो आपका आंसर है A. Who has been appointed as a new CBI director? तो नए सीबीआई डायरेक्टर किनको अपॉइंट किया गया है? ओके, प्रीवियस जो थे वो थे अनिल सिन्हा और, और अब दिल्ली पुलिस चीफ यानी कि आलोक वर्मा को अपॉइंट किया गया है नए सीबीआई डायरेक्टर। तो आपका जो आंसर है वो है C. Adama Barrow has sworn as a president of which country? तो ये बारो जो है आदामा बारो, बारो इनके कौन से देश के ये प्रेसिडेंट अभी इनको बनाया गया है? ये गैम्बिया के बनाए गए हैं। Okay, Adama Barrow has sworn as a Gambia president. Gambia क्या है? एक वेस्ट अफ्रीकन नेशन है जिसकी बाउंड्री किससे सराउंड बाउंडेड है? सेनेगल से बाउंडेड है, बाउंडेड बाय सेनेगल। और उसकी जो कैपिटल है वो है Banjul. Banjul is the capital of Gambia. Who is the head of the special task force for women safety? तो स्पेशल टास्क फोर्स जो वुमेन के लिए बनाई गई है उसके हेड कौन है? और ये है लेफ्टिनेंट जनरल अनिल बैजाल। तो आपके जो आंसर है वो है दिल्ली के जो लेफ्टिनेंट जनरल गवर्नर है, लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी जो है अनिल बैजाल, वो क्या है इस टास्क फोर्स के हेड हैं। तो आपका जो आंसर है वो है बी। अब देखते हैं awards. 25 childrens win national bravery award. तो 25 बच्चों को नेशनल ब्रेवरी अवार्ड दिया गया है इस साल। तो आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है, इसके अंदर ज़्यादा नाम ही आपको याद नहीं करना है, सिर्फ यही ध्यान रखना है कि 25 बच्चों को सेलेक्ट करा गया है नेशनल ब्रेवरी अवार्ड के लिए। Priyanka bags second people choice award. तो प्रियंका को सेकंड क्या, सेकंड टाइम क्या मिला है? पीपल चॉइस अवार्ड मिला गया है। किसके लिए? क्वांटिको सीरियल के लिए। Which of the, which of the following was recently inducted into the Legends Club Hall of Fame? तो रिसेंटली कौन सा लेजेंड को हॉल ऑफ फेम में ऐड किया गया है? वो है कपिल देव। तो आपका जो आंसर है वो है ए, कपिल देव को रिसेंटली इस क्लब के अंदर एड ऑन किया गया है। Which Indian film has been awarded at the international Borrego Springs film festival? तो यूएस का जो एक फेस्टिवल है, फिल्म फेस्टिवल है, बैरोगो स्प्रिंग फिल्म फेस्टिवल, यहाँ पे भारत की एक मूवी को अवार्ड मिला है। तो उस मूवी का नाम है सांझ। ये एक हिमाचली मूवी है जिसको पहली बार वहाँ पे अवार्ड मिला गया, मिला है।
अब देखते हैं sports से related important question. Amano wins Delhi international chess meet. तो टॉप सीडेड जो ग्रैंड मास्टर थे फारूक, इनको तजाकिस्तान के प्लेयर हैं, इनको इन्होंने जीता है Delhi international chess tournament. Okay, देखते हैं अगला question. Which team has won pro wrestling league session 2 या फिर सीजन 2? तो देखिए प्रो रेसलिंग, प्रो रेसलिंग जो लीग है इसके सीजन 2 किन्होंने जीता है और ये इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए। तो ये जीता है पंजाब रॉयल्स ने। ओके, और किनको हराया है? हरियाणा हैमर्स को इन्होंने हराया है। तो जो आपका आंसर है वो है B, Punjab Royals. Who has won Malaysia Open badminton 2017? तो मलेशिया ओपन बैडमिंटन 2017 किन्होंने जीता है? वो जीता है सानिया नेहवाल ने। तो आपका आंसर है ए। अब देखते हैं death. Who is known as the black hole man of India? तो black hole man of India की रिसेंटली डेथ हुई है और ये कौन है जिनको इस नाम से जाना जाता है? यह है विश Visvesvaraya, C V Visvesvaraya, the black hole man of India no more. Okay, तो विश्वेश्वरैया जो कि पायनियर थे रिसर्च के अंदर, ब्लैक होल्स के अंदर, उनकी रिसेंटली डेथ हुई है। तो आपका आंसर है A. Film maker Deepak Roy passes away. तो Deepak Roy known for his film that is Limit to Freedom, which won him a national award in 1996 under the category of best investigative film, has passed away at the age of 67. तो जो लिमिट टू फ्रीडम जो मूवी बनाई थी इन्होंने, दीपक रॉय ने, इनको इसके लिए national अवार्ड मिला था 96 के अंदर। ओके, और इनकी रिसेंटली डेथ हुई है। Geeta Sen passed away recently, who she was? तो वेटरन एक्ट्रेस थी गीता सेन, जिन्होंने कई सारी मूवीज़ में काम किया है, थिएटर में काम किया है कोलकाता के अंदर, उनकी रिसेंटली डेथ हुई है। तो ये कौन थी? ये एक्ट्रेस थी। तो आपका जो आंसर है वो है एक्टर। अब देखते हैं books. An unsuitable boy is a biography of. तो अनसुटेबल बॉय नाम की जो बायोग्राफी है ये किन के ऊपर लिखी गई है? ये लिखी गई है करण जौहर के ऊपर, और शाहरुख खान है जिन्होंने इस बुक को लॉन्च किया था। खुल्लम खुल्ला इज अ बायोग्राफी ऑफ। तो खुल्लम खुल्ला किन की बायोग्राफी है? तो खुल्लम खुल्ला किन की है? ऋषि कपूर की बायोग्राफी है। तो जो आपका आंसर है वो है ऋषि कपूर, सी आपका आंसर है। इन्होंने इसके अंदर काफ़ी कुछ लिखा है, अपने जो रिलेशनशिप है फादर के साथ में और सन के साथ में, ये सभी इन्होंने काफ़ी कुछ इसके बारे में बताया है। So friends, these are the important question जो आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हमने डिस्कस करे।
And friends, if you are not subscribed our channel till now, then click on this logo to subscribe our YouTube channel for daily videos and for daily newspaper editorials, vocabs and quiz. Download Vocab24 app now. And if you enjoyed this video, then don't forget to like and share this video with your friends and give your feedback while commenting on this video. So friends, thank you and all the best for upcoming exam. Hope you like this video.